हेलो फ्रेंड स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है विकास 310 तो फ्रेंड अगर आपके 1000 सब्सक्राइबर और 4000 गंटे का वोस्ट टाइम कंप्लीट हो चुका है और आपने अपना चैनल मोनेटाइजेशन के लिए भेजा और वहां से मोनेटाइज हो गया है आपका चैनल तो आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि मोनेटाइजेशन ओने के बाद आपको अपने चैनल में क्या-क्या सेटिंग करनी है तो अगर आपके चैनल मोनेटाइज नहीं हुआ है और आप यह सीखना चाते हैं कि वह कैसे करते हैं तो उसके लिए मैंने वीडियो बनाई हुई है उसका लिंक में आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूगा और आई बटन में भी दे दूगा आप वहां से जाके इसली उसे सीख सकते हैं तो वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नियू है तो इसे प्लीज सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बैल को भी ओन कर लें ताकि आपको मेरी नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहें तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं तो फ्रेंड्स हम आ चुके हैं अपने लैप्टोप की स्क्रीन के उपर आपको एक चीज बता दो अगर आप ये मोबाइल फॉन से ही करना चाहते हैं तो उसमें भी आप ये कर सकते हैं उसमें आपको गूगल क्रोम ओपन करना पड़ेगा और उसे डेक्स्टोप साइट में कनवर्ट कर लेना है और उसके बाद इनी स्टेप्स को फोलो करना है जो मैं आपको इस वीडियो में सिखाने वाला हूँ तो मैं सबसे पहले आपको मेल दिखा देता हूँ जो मोनेटाइजेशन के बाद मेरे को आया है यूट्यूब की तरफ से कि आपका चैनल यहाँ पे मोनेटाइजेशन ओन कर सकता हूँ ठीक है तो मुझे यह आपको भी ऐसा ही मेल आया होगा जब आपके चैनल मोनेटाइज हुआ होगा उसके बाद हम चलते हैं अपने चैनल के डैशबोर्ड पर हम यहाँ पे डैशबोर्ड पर आ गए हैं पर आप देख सकते हैं आपको यह पर भी बीच में यहां पर important notification में भी आपको एक welcome का YouTube partner program लिखा हुआ है congratulations you have been accepted into the YouTube partner program you can now monetize your channel and contact support तो यह हो चुका है welcome कर रहा हमारा channel monetize हो गया है यहां पर content पर click करेंगे और आप यहां पर देख सकते हैं एक monetization का option यहां पर आने लगा है जो अभी off-off दिखा रहा है उससे पहले मैं आपको एक setting और बता दूँ इसमें हमें नीचे scroll down करना है left side में और यह dollar वाला जो sign है जिस पर monetization लिखा है इसके उपर click करना है और यहां पर आपको super chat जो है यह आपको live के time आपको काम आती है तो इसको हमें सबसे पहले get started पर click करना है उसके बाद आप देख सकते हैं यहां पर यह कुछ detail इनकी features के बारे में लिखा हुआ है कि इसमें क्या-क्या यह चाहे तो आप पड़ भी सकते हैं मैं इसमें ząd करके नीचे आ जाताओं यहां पर आपको full name require यहां पर आपको अपना full legal name लिखना है जो भी आपके documents में है वो आपको यहां पर लिखना है और यहां पर आपको email id डालनी है और कंपनी नहीं लिखना है और कंपनी तो है नहीं हमारी हम तो विज्वल हैं तो यहाँ पर हमें simply and a करके लिख देना है ठीक है उसके बाद हमें आपे email id डालनी है और यहाँ पर अपना full name लिखना है कि मैंने यह अपना यहाँ पर नाम और email id दोनों डाल दी है उसके बाद हमें I have पर accept इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर accept कर लेना है उसके बाद आप देख सकते हैं super chat का option आपका यहाँ पर enable हो गया है और super sticker का भी आप चाहें तो यहाँ से disable भी कर सकते हैं अगर आपको जरूरत नहीं है तो आप यहाँ से disable भी कर सकते हैं अब हमें वापिस उपर आना है यहाँ पर content में और यहाँ पर जो यह monetization के आगे जो off लिखा हुआ है अब हमें इस setting को करना है इस पर click करना है और इसे on कर लेना है save one by one करके हमें इसे save कर लेना है on करके on करना है save कर लेना है इसे भी on कर लेना है और save कर लेना है ऐसे हमें अपनी सारी वीडियो की जो भी monetization है उन सारी वीडियो को ऐसे on कर लेना है तो यह दो important setting है जो आपको monetization on होने के बाद करनी है अपने channel में इसमें मैं आपको एक वीडियो का monetization on कर लेंगे तो उसके बाद आप यह चेक कैसे करेंगे कि on हुआ है एड्स लगी है या नहीं आप किसी भी एक वीडियो पर क्लिक करेंगे और यहां पर आप left side में देख सकते हैं यहां नीचे यहां यह monetization का option आ रहा है इसके उपर क्लिक करेंगे और यहां पर आप देख सकते हैं हमारी जो भी वीडियो है इसके उपर डिस्प्लेड लग गई ओवरले एड्स लगई स्पॉंसर कार्ड इसकी पे विल एड्स लगई नॉनसकी केबल भी अब ऑटोमेटिक इसने यूट्यूब के सिस्टम ने ऑटोमेटिक लगा दी है तो यहां पर इस तरीके से और यहां पर आप यह भी देख सकते हैं कि यहां पर यह देखी कि कॉंग्रेचलेशन यहां एक्सेप्टेट इन यूट्यूब पार्टनर प्रोग्राम तो यूट्यूब पर भी एक मेसिज आ जाता है आपको तो इस तरीके से आप अपने चैनल में मोनोटाइजेशन के बाद यह सैटिंग्स कर सकते हैं तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हू आपको यह वीडियो अच्छे से समझ में आ गई होगी अगर वीडियो अच्छी लगी होते से एक लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें थैंक यू